दिल ने मेरे तेरे दिल से कहा, इश्क तो है वही जो है बेइंतहा। तूने कभी जाना ही नहीं, मैं हमेशा से तेरा तेरा ही रहा। कि जब तक जीऊं जीऊं साथ तेरे, फिर चाँद बन जाऊँ तेरी गली का। मैं जिस दिन भुला दूँ तेरा प्यार दिल से, वो दिन आखिरी हो मेरी ज़िंदगी का। मैं जिस दिन भुला दूँ तेरा प्यार दिल से, वो दिन आखिरी हो मेरी ज़िंदगी का, मेरी ज़िंदगी का। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी प्रिय विद्यार्थियों का आपके अपने चैनल Study with Ritesh में। तो दोस्तों, आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, खास होने वाली है, क्योंकि आज की क्लास में हम लोग paramedical 2020 का जितना भी जीके का प्रश्न पूछा गया था वो सब आज की इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले गाइज, यदि आप लोग इस चैनल पे नए हो, पहली बार हो, तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। और अभी तक यदि आप लोगों ने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, Study with Ritesh. वहाँ पर आपको क्लास का हर एक पीडीएफ मिलेगा। तो चलिए आज की क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है, कौन सी जगह सिटी ऑफ ड्रीमिंग स्पाइरस के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है दिल्ली, ऑक्सफोर्ड, ढाका, न्यूयॉर्क। ये जितने भी क्वेश्चन हैं सब आपके paramedical 2020 के क्वेश्चन हैं। तो जल्दी से बताइएगा किस जगह को सिटी ऑफ ड्रीमिंग स्पाइरस के नाम से भी जाना जाता है। तो वेरी गुड, यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन बी दिया है ऑक्सफोर्ड, देन आप लोग सही हैं। ठीक है, तो ऑक्सफोर्ड को जो है सिटी ऑफ ड्रीमिंग स्पाइरस के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की सीमा सर्वाधिक पड़ोसी देशों की सीमा को स्पर्श करती है? तो ऑप्शन है चीन, भारत, ब्राजील, यूएसए। जल्दी से बताइएगा कौन सी देश है, ऐसा कौन सा देश है जिसकी सीमा सबसे ज़्यादा पड़ोसी देशों के साथ स्पर्श करती है?
वेरी गुड तो यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन ए चीन दिया है देन आप लोग सही हैं, है ना? तो चीन जो है विश्व का एक ऐसा देश है जिसकी सीमाएँ चौदह देशों से स्पर्श करती हैं, ठीक है? कितनी देशों से? चौदह देशों से इसकी सीमाएँ स्पर्श करती हैं। चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है 2019 का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किसे मिला? देखिए ये प्रश्न पूछा गया था कि भाई 2019 का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो था वो किसको दिया गया था? ऑप्शन है बरखा दत्त, प्रणय रॉय, रवीश कुमार, किरण बेदी। देखिए किसी भी क्वेश्चन को इग्नोर नहीं करना है, आपके paramedical के प्रीवियस क्वेश्चन दो से तीन क्वेश्चन जो है रिपीट होते हैं। दो से तीन प्रीवियस क्वेश्चन जो है वो हमेशा रिपीट हुए हैं, मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए बताना है आपको 2019 का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किसे मिला था? वेरी गुड, तो किसे मिला था? रवीश कुमार जी को मिला था, ठीक है। तो 2019 का रेमन मैग्सेसे पुरस्कार भारतीय पत्रकार रवीश कुमार को टीवी पत्रकारिता में उनके योगदान के लिए दिया गया था, ठीक है। और ये जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है इसे एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। तो आपसे प्रश्न में पूछा जा सकता है कि एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है, किस पुरस्कार को कहा जाता है जी एशिया का नोबेल पुरस्कार? तो ये कहा जाता है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को कहा जाता है, ठीक है। अब इसकी स्थापना कब हुई, यानी इसकी स्थापना कब हुई? हाँ, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी, यानी इस पुरस्कार की स्थापना जो है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में की गई थी, ठीक है। और देखिए एक क्वेश्चन और बन सकता है कि भाई ये जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है ये किस देश के द्वारा दिया जाता है, बताइए। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है इसे तो एशिया का नोबेल पुरस्कार तो कहा ही जाता है, साथ में इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में हुई है ना। अब आपको बताना है कि भाई ये पुरस्कार जो है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार ये किस देश के द्वारा दिया जाता है? वेरी गुड, किस देश के द्वारा दिया जाता है? फिलीपींस, ठीक है, फिलीपींस। इसको नोट कर लीजिएगा, सब पॉइंट इंपॉर्टेंट है। चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक द अनार्की के लेखक कौन है? ऑप्शन है William Dalrymple, Pratap Bhanu Mehta, Shashi Tharoor, Mark Tully. तो जी हाँ, जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का। वेरी गुड, तो यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन ए दिया है विलियम डेलरिम्पल, देन आप लोग सही हैं। तो इतिहासकार और लेखक विलियम डेलरिम्पल ने अपनी नई पुस्तक द अनार्की में दुनिया की पहली बहुराष्ट्रीय कंपनी के बारे में लिखा है, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो होगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छपाक फिल्म की नायिका कौन है? देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और ये सब जितने भी क्वेश्चन है सब आपके paramedical 2020 के ही क्वेश्चन है। बताइए ये सब क्वेश्चन था कि नहीं था? सभी बच्चे एक बार बताएं, ये जितने भी क्वेश्चन मैं आप लोग को करवा रहा हूँ ये हूबहू क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था कि नहीं पूछा गया था paramedical 2020 के एग्जाम में?
हाँ पूछा गया था ना। चलिए बताइए तो छपाक फिल्म की नायिका कौन है? छपाक फिल्म की जो एक्ट्रेस है वो कौन है? करीना कपूर, दीपिका पादुकोण, माधुरी दीक्षित या नीना गुप्ता? जल्दी से बताइए। वेरी गुड, तो ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो छपाक फिल्म की नायिका दीपिका पादुकोण और निर्देशक कौन थे? तो ये मेघना गुलजार थी, ठीक है। और ये फिल्म जो है एसिड अटैक एक पीड़िता पर आधारित कहानी है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जमैका का राष्ट्रीय खेल क्या है? जमैका क्या है? एक देश है, इसका राष्ट्रीय खेल के बारे में पूछा गया है, तो बताइएगा बेसबॉल, हॉकी, वॉलीबॉल या क्रिकेट? जल्दी से सभी बच्चे आंसर करेंगे। वेरी गुड, है ना। तो जमैका का राष्ट्रीय खेल क्या हो जाएगा आपका? क्रिकेट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए हॉकी, हॉकी किस देश का राष्ट्रीय खेल है? आपको मालूम ही होगा, भारत और पाकिस्तान, यानी हमारा देश और पाकिस्तान का जो राष्ट्रीय खेल है वो क्या है? हॉकी है। चलिए बताइए तो बेसबॉल, बेसबॉल जो है किस देश का राष्ट्रीय खेल है जी? वेरी गुड, अमेरिका, यूएसए है ना, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या हो जाएगा? बेसबॉल हो जाएगा। चलिए बताइए वॉलीबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? वॉलीबॉल तो श्रीलंका का है ना, श्रीलंका, ठीक है, हो गया इतना। तो बेसबॉल अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है, हॉकी भारत और पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल है, वॉलीबॉल श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल है, क्रिकेट जमैका इंग्लैंड का भी राष्ट्रीय खेल है, ठीक है। हाँ चलिए, अच्छा आप बताइए तो बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? बेसबॉल में बताइए, बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? नौ होती है, याद रखिएगा। हॉकी में खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होती है, क्रिकेट में ग्यारह होती है, वॉलीबॉल में कितना होता है जल्दी से बताइएगा। वेरी गुड, छः होती है, है ना। चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच कब खेला गया था? देखो क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है। यहाँ पे टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच के बारे में पूछा गया है, यहाँ पे ये नहीं पूछ रहा है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप पहली बार कब खेला गया था। यहाँ पे पूछा क्या है कि पहली बार जो टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच था वो कब खेला गया था। ऑप्शन है 2000, 2010, 2005 या उन्नीस सौ पंचानवे। जल्दी से आंसर दीजिएगा तो। तो वेरी गुड, है ना। यदि जिन भी बच्चों ने आंसर ऑप्शन सी दिया है वो लोग सही हैं, है ना। तो पहली बार जो अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच खेला गया था वो खेला गया था आपका 19 फरवरी 2005 में, ठीक है। 19 फरवरी 2005 में खेला गया था। और ये किन दो देशों के बीच खेला गया था? तो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड।
याद रखना है। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच में पहला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला गया था 19 फरवरी 2005 के दिन, ठीक है। अगर आपसे ये पूछता कि भाई पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कब हुआ, तब आंसर क्या करते बताइए। पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कब हुआ था बताइए। पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कब हुआ था? वेरी गुड, कब हुआ था? तो ये 2007 में हुआ था, ठीक है, 2007 में हुआ था। कहाँ हुआ था, वेन्यू क्या था, स्थान क्या था? तो ये साउथ अफ्रीका में हुआ था, ठीक है। और किन दो देशों के बीच हुआ था ये भी याद रखना है, भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ था, ठीक है। इसमें विजयी कौन सा टीम रहा? तो भारत, अपना देश भारत जो है विजयी रहा, ठीक है। अब ये तो था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से रिलेटेड। अगर आपसे ये पूछता कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का तो हो गया, अगर आपसे डायरेक्ट पूछता कि पहला वर्ल्ड कप कब खेला गया था, बताओ। ये तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था ना, अगर ये पूछता कि पहला वर्ल्ड कप कब खेला गया था, जल्दी से खेल जगत से प्रश्न हमेशा पूछता है और ऐसे ही प्रश्न पूछेगा, तो बताइए पहला वर्ल्ड कप कब खेला गया था? वेरी गुड, कब खेला गया था? तो 7 जून 1975, ठीक है, 1975 सन भी याद रखोगे आंसर कर जाओगे, ठीक है। तो पहला वर्ल्ड कप 7 जून 1975 को खेला गया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, गिलहरियों का घर क्या कहलाता है? ऑप्शन है ड्रे, डेन, फैनल, स्टाई। देखिए गाइज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपके हमेशा हर एग्जाम में पूछा गया है कि भाई गिलहरियों का घर क्या कहलाता है, हिरन का घर क्या कहलाता है, खरगोश का घर क्या कहलाता है। देखिएगा आप ऐसे क्वेश्चन आपको मिलेगा, तो ऐसे क्वेश्चन जो है आप लोग को कर जाने हैं सब के सब, है ना। तो चलिए ये दो क्वेश्चन आप लोग के लिए मैं होमवर्क में दे देता हूँ, यानी जब क्लास ओवर हो जाएगा तो आपको बताना है कि हिरन के घर को एक शब्द में क्या कहेंगे, खरगोश के घर को एक शब्द में क्या कहेंगे, ठीक है। तो जब क्लास ओवर हो जाएगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर कीजिएगा। चलिए तो अभी आप लोग बताइएगा गिलहरियों के घर को क्या कहा जाएगा, बताइए क्या ऑप्शन होगा। तो वेरी गुड, यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन ए दिया है ड्रे, देन आप लोग सही हो, है ना। तो देखिए ड्रे कैसे लिखते हैं, D R E Y, drey. Drey का मतलब होता है ए हाउस ऑफ स्क्वायरल्स, ठीक है, ए हाउस ऑफ स्क्वायरल्स यानी ऐसा जगह जहां पर गिलहरियां रहती हैं, उसको क्या कहेंगे, ड्रे कहेंगे, है ना। अब डेन क्यों नहीं होगा, क्योंकि डेन का मतलब होता है the place where wild animal live, यानी ऐसा जगह जहाँ पे जंगली जानवरों का निवास होता हो उसको डेन कहेंगे, ठीक है। तो ये तो होगा नहीं। इसी तरह फैनल, फैनल भी नहीं होगा क्योंकि इसका मतलब होता है सौंप, ठीक है। और स्टाई, स्टाई भी नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि इसका मतलब होता है डर्टी रूम, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा ड्रे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ।
चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का प्रथम संघीय बजट कब पेश किया गया था? यानी प्रथम संघीय बजट जो है वो कब पेश किया गया था? ऑप्शन है उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ पचास। जल्दी से बताइएगा। तो वेरी गुड, यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन बी दिया है देन आप लोग सही हो कि गलत हो? गलत हो। ऑप्शन बी नहीं होगा, ना सी होगा, ना डी होगा, तो क्या होगा? ऑप्शन ए होगा, है ना। तो स्वतंत्र भारत का पहला जो संघीय बजट प्रस्तुत किया गया था वो कब किया गया था? तो किया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, याद रखना है आपको, ठीक है। तो स्वतंत्र भारत का प्रथम संघीय बजट 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रस्तुत किया गया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। यदि आज की क्लास अच्छी लग रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है। ओहो सॉरी गाइज, थोड़ा सा क्वालिटी पुअर है, बट फिर भी मैं आप लोग को क्वेश्चन जो है पढ़कर बता देता हूँ, आप लोग आंसर दीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन है, देखिए 80 नंबर क्वेश्चन देखना है आपको। एक इंच पूछा है भाई, एक इंच जो है वो क्या होता है? तो कितने मिलीमीटर के बराबर होता है, ये कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है, या कितने मीटर के बराबर होता है, या फिर कितने मिलीमीटर के बराबर होता है? जल्दी से बताइएगा। एक इंच जो है, हाँ बताना है आप जल्दी से बताइए। देखो इस क्वेश्चन को ऑप्शन वाइज करना होगा, क्योंकि यहाँ पे ये नहीं पूछा है कि एक इंच कितना सेंटीमीटर के बराबर होता है। यहाँ पे पूछा क्या गया है कि एक इंच जो है बराबर क्या होता है, कितने मिलीमीटर के बराबर होगा, कितने सेंटीमीटर के बराबर होगा, कितने मिलीमीटर के बराबर होगा, या फिर कितने मीटर के बराबर होगा। तो देखो आपको मालूम होना चाहिए कि जो एक इंच है सबसे पहले कि ये कितना मिलीमीटर के बराबर होता है, बताइए। एक इंच जो है वो कितना मिलीमीटर के बराबर होता है? तो ये 25.4 मिलीमीटर के बराबर होता है, ठीक है। अब एक इंच ये मैं पूछूं कि कितना सेंटीमीटर के बराबर होता है, तो ये होता है 2.54 सेंटीमीटर के बराबर होता है, ठीक है। इसी तरह अगर मैं पूछूं एक इंच कितने मीटर के बराबर होता है, तब क्या बोलोगे? तब आप लोग बोलोगे zero point zero two five four metre के बराबर होता है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे मिलीमीटर वाला तो गलत हो गया, ये तो होगा नहीं, ऑप्शन बी भी नहीं होगा, ऑप्शन सी होगा, बताओ ऑप्शन सी होगा, तो जी हाँ ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे एक इंच जो है 25.4 मिलीमीटर के बराबर होता है, तो ऑप्शन सी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आया? और मीटर वाला भी नहीं होगा, क्योंकि मैं बताया कि ये एक इंच जो है कितने मीटर के बराबर होता है, एक इंच कितने मीटर के बराबर होता है, तो ये होता है zero point zero two five four, ठीक है। तो ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे ये राइट हो जाएगा, क्योंकि एक इंच जो है वो 25.4 मिलीमीटर के बराबर होता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर पीसी रॉय थे, यानी जो पीसी रॉय थे आपके वो क्या थे? एक भौतिकी शास्त्री थे, रसायन शास्त्री थे, वनस्पति शास्त्री थे या दार्शनिक थे? जल्दी से आंसर कीजिएगा प्यारे बच्चों। तो देखिए सबसे पहले तो इनका फुल नाम क्या था पीसी रॉय जी का? इनका फुल नाम क्या था? प्रफुल्ल चंद्र रॉय, ठीक है, प्रफुल्ल चंद्र रॉय। तो अब बताइए तो ये क्या थे गाइस? तो यदि आप लोग ऑप्शन बी दे रहे हैं then आप लोग सही हैं, ठीक है। तो सर पीसी रॉय क्या थे? एक महान रसायन शास्त्री थे, समझ में आया? तो ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। देखिए थोड़ा सा दिखने में आप लोग को थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा होगा, बट आप लोग मैनेज कीजिएगा। मैं यहाँ पे क्वेश्चन को रीड कर देता हूँ, तब आप लोग आंसर कीजिएगा, ठीक है। चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस गुरु की हत्या औरंगजेब ने की? बताना है। देखिए थोड़ा सा दिखने में प्रॉब्लम हो रहा होगा, बट यहाँ पे मैं सभी क्वेश्चनों को पढ़कर बता दे रहा हूँ, जिसके माध्यम से आप लोग इजीली आंसर कर सकते हो। चलिए क्वेश्चन का मतलब है कि भाई सिखों के वो कौन से गुरु थे जिसकी हत्या औरंगजेब ने करवाई थी? ऑप्शन है गुरु तेग बहादुर, गुरु हरकृष्ण, गुरु गोविंद सिंह, गुरु हर रॉय। जल्दी से आंसर कीजिएगा, सिख, सिखों के कौन से गुरु का वध औरंगजेब ने करवाया था? वेरी गुड। तो यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन ए दिया है then आप लोग सही हो, है ना। तो भाई औरंगजेब द्वारा, यानी औरंगजेब द्वारा इस्लाम धर्म स्वीकार नहीं करने के कारण सिखों के नौवे गुरु, नौवे गुरु गुरु तेग बहादुर जी का वध करवा दिया गया था, ठीक है। किसने करवाया था? औरंगजेब ने करवाया था। क्यों करवाया था? क्योंकि इन्होंने इस्लाम धर्म कबूल नहीं किया था, इसीलिए। और ये सिखों के नौवे गुरु थे, याद रखना है, सिखों के नौवे गुरु थे। इन्होंने मुस्लिम धर्म जो है वो स्वीकार नहीं किया था, इस्लाम धर्म स्वीकार नहीं किया था, इसीलिए इनका वध करवा दिया गया। किसके द्वारा? औरंगजेब के द्वारा। ओके, चलिए एक क्वेश्चन मैं आप लोग को देता हूँ होमवर्क में, सिखों, सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? सिखों धर्म के, सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? ठीक है, संस्थापक कौन थे? आपको ये क्लास ओवर हो जाने के बाद बताना होगा, सिख धर्म के संस्थापक कौन थे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bihar के किस शासक ने हुमायूं को हराया था? बताइए Bihar का कौन सा ऐसा शासक था जिसने हुमायूं को हरा दिया, है ना, यानी मुगल वंश का हुमायूं था, उसको हरा दिया गया। कौन सा शासक हराया था? ऑप्शन है अब्बुल फैजी, बहमन शाह, दाऊद शाह, शेरशाह सूरी। देखिए थोड़ा सा दिक्कत हो रहा होगा, आप लोग मैनेज कीजिए, मैं हर एक क्वेश्चन को रीड कर रहा हूँ, उसके बाद आप लोग आंसर कीजिए।
क्वेश्चन है, Bihar के किस शासक ने हुमायूं को पराजित किया था? वेरी गुड, तो यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन डी दिया है then आप लोग सही हो, ठीक है। तो Bihar के शासक शेरशाह सूरी ने चौसा का युद्ध हुआ था, उसी में हुमायूं को बुरी तरह से पराजित किया था, ठीक है। तो Bihar के किस शासक ने हुमायूं को पराजित किया था, हराया था? तो शेरशाह सूरी ने हराया था। कौन से युद्ध में? चौसा का युद्ध में। अब देखो प्रश्न पूछा जा सकता है कि भाई चौसा का युद्ध किन दो महाराजाओं के बीच में हुआ था? तो हुमायूं और शेरशाह सूरी। कब हुआ था जल्दी से बताइए। चौसा का युद्ध जो है शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच कब लड़ा गया था? बताना है सभी बच्चों को, कब लड़ा गया था जल्दी से बताइए, सभी बच्चे बताएंगे। चलो ऑप्शन दे देता हूं, बताइएगा। पंद्रह सौ उनतालीस, पंद्रह सौ पैंतालीस, पंद्रह सौ छप्पन, बताइए। चलिए बताइएगा, चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में लड़ा गया या पैंतालीस में या पंद्रह सौ छप्पन में? जल्दी से बताइए तो। तो वेरी गुड, कब लड़ा गया था? तो ये छब्बीस जून पंद्रह सौ उनतालीस को लड़ा गया था, है ना, मुगल सम्राट हुमायूं और सूरी साम्राज्य के संस्थापक शेरशाह सूरी के बीच में। चलिए क्वेश्चन है, 1948 में भारत का वायसराय कौन थे? जल्दी से बताइएगा, 1948 में जो भारत के वायसराय थे वो कौन थे? Nehru, Rajagopalachari, Mountbatten, Lord Wavell. जल्दी से आंसर कीजिएगा। तो वेरी गुड, यदि आप लोगों ने answer option C Lord Mountbatten दिए हैं then आप लोग सही हैं, है ना। तो देखिए लॉर्ड माउंटबेटन 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर, है ना, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 21 जून 1948 तक भारत के अंतिम वायसराय और स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल रह चुके हैं, है ना। तो आपको याद रखना है। तो देखो प्रश्न ऐसे भी पूछ लेता है कि भाई स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल और अंतिम वायसराय कौन था, बताइए। तो प्रश्न यदि ये पूछता कि स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, बताना है सबको, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल और अंतिम वायसराय कौन था, क्या आंसर करते आप लोग बताइए। वेरी गुड, क्या आंसर करते? तो ये लॉर्ड माउंटबेटन ही है, है ना, लॉर्ड माउंटबेटन आंसर करना था आपको, लॉर्ड माउंटबेटन।
लिख लेना अच्छे से, ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन। ओके, क्लियर हुआ ये चीज। चलिए चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक वेल्थ ऑफ नेशन के लेखक कौन है? वेल्थ ऑफ नेशन जो पुस्तक है उसके रचनाकार कौन है? जल्दी से बताइएगा। वेल्थ ऑफ नेशन कौन है? Manmohan Singh, Napier, Adam Smith, Dante. जल्दी से बताइएगा। वेरी गुड, शाबाश। तो ऑप्शन सी जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वेल्थ ऑफ नेशन किसकी रचना है? तो ये है एडम स्मिथ की, ठीक है। और अर्थशास्त्र का पिता किसे कहा जाता है बताइए तो? अर्थशास्त्र का पिता किसे कहा जाता है? इन्हीं को कहा जाता है, ठीक है। अर्थशास्त्र का जनक या पिता के रूप में हम लोग एडम स्मिथ को ही जानते हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है तब क्या आंसर कीजिएगा बताइए। अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक के बारे में पूछेगा तब क्या आंसर करोगे बताओ जल्दी से। अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक बताइए। तो वेरी गुड, क्या होगा? चाणक्य, है ना। अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है? चाणक्य हैं। इनका दो नाम और है, क्या क्या नाम है? कौटिल्य, ठीक है, इनका एक और नाम है कौटिल्य और विष्णुगुप्त, यानी इनके तीन नाम है, ठीक है, याद रखना। अर्थशास्त्र विष्णुगुप्त कह लो, ठीक है, विष्णुगुप्त। तो अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है? चाणक्य ही है, ठीक है, और इनका दो नाम और है, कौटिल्य और विष्णुगुप्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्षद्वीप समूह में कुल द्वीपों की संख्या कितनी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताओ। चौदह, छत्तीस, एक सौ चालीस, पाँच। जल्दी से आंसर कीजिए तो, जल्दी से आंसर कीजिए। लक्षद्वीप समूह में कुल द्वीपों की संख्या कितनी है? वेरी गुड, तो क्या होगा? ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, छत्तीस। ओके, हाँ, चलिए बताइए तो लक्षद्वीप की राजधानी। लक्षद्वीप एक केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरीज है, है ना। तो आपको बताना है लक्षद्वीप राज्य की राजधानी क्या होगी। लक्षद्वीप की राजधानी क्या होती है? लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? वेरी गुड, कावारती, ठीक है, कावारती, शाबाश। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस प्रांत में कोरोना वायरस का प्रथम रोगी पाया गया? केरल, तेलंगाना, तमिलनाडु, गोवा। जल्दी से आंसर कीजिएगा। भारत के किस जगह में, कौन से स्टेट में कोरोना वायरस से संक्रमित रोगी पाया गया? वेरी गुड, क्या होगा? ऑप्शन ए केरल, है ना, समझ में आ रहा है। तो ऑप्शन ए जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद भारत का प्रधानमंत्री कौन बने थे? बताइएगा। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कि हमारे भारत के प्रथम प्राइम मिनिस्टर थे, इसके बाद जो प्राइम मिनिस्टर बने थे वो कौन बने थे? ऑप्शन में है लाल बहादुर शास्त्री, मोरारजी देसाई, इंदिरा गांधी, जाकिर हुसैन। जल्दी से बताइए, जल्दी से सभी बच्चे बताएँगे। तो वेरी गुड, यदि आप लोगों ने आंसर ऑप्शन ए दिया है लाल बहादुर शास्त्री, then आप लोग सही हो। ठीक है, तो देखिए भारत के जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे वो कौन थे, सबको पता है, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे। इसके बाद कौन आए? गुलजारी लाल नंदा जी आए। ठीक है, इसके बाद कौन आए? तो लाल बहादुर शास्त्री जी आए। अब ध्यान से समझना है इस बात को, ठीक है। अब देखो गुलजारी लाल नंदा जी जो हैं ये कार्यवाहक पीएम के रूप में कुछ समय के लिए जो है नियुक्त किए गए थे। ठीक है, कुछ समय के लिए, यानी इनका जो कार्यकाल रहा वो रहा आपका 27 मई 1964 से लेकर 9 जून 1964 के बीच में। तो आप लोग देख सकते हो ये मात्र 12 से 13 दिन, तेरह दिन में, मतलब मात्र 12 से 13 दिन के लिए प्रधानमंत्री पद के लिए जो है नियुक्त किए गए थे। तो इनको सेकंड प्राइम मिनिस्टर नहीं कहा जा सकता, ठीक है, क्योंकि देखो पहला तो प्राइम मिनिस्टर हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी हो जाएँगे, दूसरे जो प्राइम मिनिस्टर थे वो कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री जी थे। ठीक है, ये गुलजारी लाल नंदा जी जो थे ये मतलब कम समय के लिए इनको प्रधानमंत्री पद के लिए नियुक्त किया गया था। समझ में आया? तो हमारे जो दूसरे प्राइम मिनिस्टर होंगे वो कौन होंगे? लाल बहादुर शास्त्री जी होंगे। चलिए इसके बाद कौन आए? इसके बाद इंदिरा गांधी जी आई। ठीक है, सी, तो थर्ड नंबर पे इंदिरा गांधी जी थी, ये भी आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। अगर आपसे पूछे कि भारत के तीसरे प्रधानमंत्री कौन थी, कौन था या थे करके पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है इंदिरा गांधी जी थी। ठीक है, भारत की तीसरी प्रधानमंत्री और महिला प्रधानमंत्री, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन है? यही है इंदिरा गांधी जी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैनामा नहर जोड़ती है, बताइए, उत्तरी अमेरिका दक्षिण अमेरिका को, प्रशांत महासागर एवं आंध्र महासागर को, लाल सागर एवं भूमध्य सागर को, हिंद महासागर और प्रशांत महासागर को। बताइए क्या होगा आंसर? पैनामा नहर जो है वो किन दो सागरों को जोड़ती है या फिर महासागरों को जोड़ती है, बताइएगा। तो देखिए यहाँ पे तीन नहर होती हैं, ध्यान देना ये क्वेश्चन, ये हमेशा मैं बता चुका हूँ लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन आपके paramedical 2020 में पूछ चुका है। तो चलिए फिर से बता देता हूँ आपको। तो देखिए यहाँ पे तीन नहर होती हैं, कौन कौन सी? एक होती है स्वेज नहर, ठीक है, एक होती है आपकी पनामा नहर
एक होती है कील नहर, बहुत से बच्चे जानते होंगे, है ना। अब देखो ये जो स्वेज नहर है ये भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है, ठीक है। तो भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है, लाल सागर से जोड़ती है, लिख लेना, ठीक है। भूमध्य सागर को, इसको एक अच्छे से पेज में लिख लो, अधिकतर बार ये पूछा गया क्वेश्चन है। स्वेज नहर जो है भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ देती है। पैनामा नहर की बात करें जो कि आपके क्वेश्चन में पूछा गया है, तो पैनामा नहर जो है ये क्या करता है, तो ये प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ देता है, ठीक है। तो क्या करोगे, क्या लिखोगे, प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर को अटलांटिक या फिर आंध्र महासागर भी बोल सकते हो, ठीक है। तो प्रशांत महासागर को अटलांटिक लिख लेना यहाँ पे, अटलांटिक महासागर से जोड़ती है। कौन सी नहर? पैनामा नहर। प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है। बात करेंगे कील नहर के बारे में, तो ये उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है, उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है, बाल्टिक सागर से जोड़ती है, लिख लेना, ठीक है, लिख लेना, उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है। कौन सी? कील नहर। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ, और आज की इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन है, एक मिनट देखिए, क्वेश्चन है, ध्यान से समझना है। पंचायती राज को डैश के अंतर्गत स्वशासन की इकाई के रूप में संगठित किया गया। बताइए तो किस, जो पंचायती राज है उसको किस स्वशासन के अंतर्गत उसे जो है संगठित किया गया है? भारतीय संविधान के मूल अधिकारों, या फिर भारतीय संविधान की प्रस्तावनाओं, या फिर राज्य के नीति निर्देशक तत्व, या फिर भारत संविधान के चौहत्तरवें संशोधन। बताइए जल्दी से क्या होगा आंसर। चलिए बहुत अच्छी बात है, तो जिन बच्चों ने ऑप्शन सी आंसर दिया है उनका सही है। तो पंचायती राज्यों को राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत स्वशासन की इकाई के रूप में जोड़ दिया गया है, ठीक है। अच्छा आप बताइए तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं ये किस देश की संविधान से लिया गया है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है ये प्रणाली किस देश के संविधान से लिया गया है? ऑप्शन दे देता हूं, बताना है कनाडा, यूएसए, दक्षिण अफ्रीका या फिर आयरलैंड। जल्दी बताइए, चार ऑप्शन मैंने दे दिया है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व की प्रणाली किस दिन की, किस देश के संविधान से ली गई है? वेरी गुड, आयरलैंड देश से लिया गया है। ओके, तो चलिए आज की इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। यदि क्लास अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, और जितने भी होमवर्क मैंने दिया है आप लोग को उसको अच्छे से कमेंट में सभी बच्चे बताएंगे, ठीक है। मैं देखता हूं कि कौन-कौन बच्चे मेरे पूछे गए प्रश्नों का जवाब देता है और कौन से बच्चा नहीं देता है। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।